जमु कश्मीर में पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज आने को तयार नहीं है कभी पाक सेना एलोसी पर गोलियां बरसाती है तो कभी पाक में पलने वाले आतंकी घाटी में दहशत फैलाते हैं भारत लाक बार पडोसी मुल्क को समझा चुका है लेकिन उस पर कोई असर नहीं है इसलिए सेना प्रमुक बिपिन रावत ने अब कड़ी कारवाही की चेतामनी दी है साथ ही भारत से तुलना पर उसे हकीकत का आईना दिखाया है अभी पिछले दिनों ही भारत और पाकिस्तान के बीच डीजी मुस्तर की बातचीत हुई थी जिसमें भारत ने पाक के सामने बैट की घुसपैट और आतंकवाद का मुद्दा उठाया था इस मिटिंग के बाबजूद पाक अपनी हरकतों से बाज नहीं आया पिछले दिनों पाक के नागरिकों को घुसपैट करते देखा गया वहीं पडोसी मुलक की सरपरस्ती में पलने वाले आतंकी भी लगातार भारत की परिशानी बढ़ा रहे हैं इसलिए आज सेना प्रमुक जनरल विपिन रावत ने पाकिस्तान को आँख दिखाई है उन्होंने कहा कि पाक आतंक्यों की घुसपैट कराना बंद करे और अगर वो अपनी इसी रणनीती पर कायम रहता है तो भारती सेना के पास इसका जवाब देने के लिए कई विकल्प हैं उन्होंने कहा कि पाक जानता है कि वो भारत के विरुध काम्याब नहीं हो सकता इसलिए कश्मीर के विकास में बाधा पहुँचाता है मगर भारत के इस राजी के पास उसके मनसूबों पर पानी फेरने के लिए बहुत कुछ है और हम विभिन अभियानों से भी इसे करन करना चाहिए और तब भारत से तुलना करनी चाहिए डिवी लाइब की रिपोर्ट हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें डिवी लाइव सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बिल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंशती रहें देखते रहें डिवी लाइब क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार